इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten Malta के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर वन और दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर टू के बारे में। दोस्तों आज का जो मैच नंबर वन है वो दोस्तों बीबीएल और दोस्तों आरएसटी टीम के बीच खेला जाएगा और सेम टीम का दोस्तों मैच नंबर टू में भी खेला जाएगा। बस दोस्तों यहाँ पे आपको टाइम का ध्यान रखना है। मैच नंबर वन दोस्तों दोपहर के एक बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा और मैच नंबर टू दोस्तों दोपहर के तीन बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस दोनों मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल टीम प्रोवाइड कर रहा हूं। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का स्टैट्स जानने को मिलेगा। स्टैट्स में दोस्तों मैंने उनका टूर्नामेंट का अभी तक कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो शेयर किए हैं। साथ ही साथ वो कब बैटिंग करने आते हैं, कौन से बॉलर दोस्तों कब बॉलिंग करेंगे और अभी तक दोस्तों पूरे टूर्नामेंट में कितना बॉलिंग किए, ये सभी डिटेल दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में शेयर किया है। और ये डिटेल दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा यदि आप आज के मैच में खुद से स्मॉल लीग का टीम बना रहे हो या दोस्तों आप ग्रैंड लीग का टीम बना रहे हो। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा फोकस होकर देखिएगा और वीडियो में दोस्तों आपका जो मेन फोकस होना चाहिए वो दोस्तों होना चाहिए ऑलराउंडर सेक्शन और दोस्तों बैटिंग सेक्शन पे। तो ये चीज पे दोस्तों थोड़ा सा ज्यादा ध्यान रखिएगा। और दोस्तों एक और चीज का ध्यान रखिएगा, मैं दोस्तों जो भी अभी फाइनल कॉम्बिनेशन आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ इस दोनों मैच से रिलेटेड, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है बाई चांस दोस्तों, तो टेंशन नहीं लीजिएगा, मैं आपको दोस्तों फिर से फाइनल और अपडेटेड कॉम्बिनेशन अपडेट करके मैं अपने दोस्तों टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। बात करें दोस्तों हम लोग बीबीएल और दोस्तों आरएसटी के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको सुदर्शन का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों आज के मैच के आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, जिन्हें आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों आपका क्वेश्चन भी हो सकता है इतना ही बेस्ट है तो इनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज इतना कम क्यों है, तो इसका रीजन दोस्तों बहुत ही सिंपल है। लास्ट दो मैच से दोस्तों चोट की वजह से खेल नहीं रहे, तो इसलिए दोस्तों जनता इन्हें नहीं ट्राई कर रही है। लेकिन एक चीज का दोस्तों ध्यान रखना, यदि ये बंदा खेलता है तो हम लोग दोस्तों अदर प्लेयर के बारे में नहीं सोचेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से। यदि ये ना खेले तो मैं आपको नीचे ऑप्शन प्रोवाइड कर देता हूं, आप उनमें से किसी को भी चूज कर सकते हो। सुदर्शन का परफॉर्मेंस का बात करें तो अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच इन्होंने खेला है, जिसमें आपको बैटिंग से 66 रन स्कोर किए और सभी मैच में दोस्तों आपको सेकेंड राउंड बैटिंग करने आते हैं। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको ए जोस का ऑप्शन मिलेगा, जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज काफी ज्यादा हाई जा रहा है। परफॉर्मेंस देखें तो पांच मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से दस रन स्कोर किए और सभी मैच में दोस्तों आपको सिक्स राउंड बैटिंग करने आते हैं, जो दोस्तों काफी ज्यादा नीचे होता है। यदि आप दोस्तों थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो तो आप नीचे से दोस्तों एम अगस्तिन को भी ट्राई कर सकते हो। अगस्तिन ने दोस्तों ए जोस से बेटर परफॉर्मेंस किया है।
चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से चौदह रन स्कोर किए और सभी मैच में जो सबसे बड़ा इनके साथ प्लस पॉइंट है वो है दोस्तों बैटिंग पोजीशन ऊपर है। सभी मैच में आपको थर्ड राउंड बैटिंग करने आ जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूं, देखो यदि सुदर्शन खेलते दोस्तों तो हम लोग को किसी अदर प्लेयर के बारे में सोचना नहीं है। यदि दोस्तों सुदर्शन ना खेले तो यदि आप दोस्तों सेफ जाना चाहते हो तो आप ए जोस के साथ जाइएगा, सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा है। लेकिन यदि आप दोस्तों थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो और मेरे साथ जाना चाहते हो तो दोस्तों आप अगस्तिन के साथ जा सकते हो। चलिए अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन से पी कोएड बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों करके देते हैं तो हम लोग को इन्हें ड्रॉप तो करना ही नहीं है। अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 98 रन स्कोर किए और चार मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से एक विकेट प्रोवाइड किए और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। That means सभी मैच में आपको एक ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग से स्कोर भी कर रहे हैं और बैटिंग दोस्तों ओपन करने आते हैं तो और भी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाते हैं। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको सी सिंह का ऑप्शन मिलेगा। सी सिंह दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक छह मैच खेले जिसमें दोस्तों आपको बैटिंग से 56 रन स्कोर किए और छह मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से एक विकेट प्रोवाइड किए और पांच ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग किए। अच्छे प्लेयर है दोस्तों, आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों आपको लॉरेंस का ऑप्शन मिलेगा। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज्यादा हाई जा रहा है, लेकिन आपको दोस्तों इन्हें सभी कॉम्बिनेशन में फिक्स तो बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि इन्होंने यार बहुत ज्यादा आपको आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करके पॉइंट नहीं दिया है। आप स्मॉल लीग में ट्राई कर लेना, सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, बट आप दोस्तों ग्रैंड लीग और मिनी जीएल में इन्हें ड्रॉप करके मैं आपको एक नीचे ऑप्शन बताऊंगा, आप उनके साथ भी रिस्क ले सकते हो। परफॉर्मेंस देखिए लॉरेंस का कैसा रहा है तो आठ मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 75 रन स्कोर किए हैं। फिर नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको जी सिंह का ऑप्शन मिलेगा। जी सिंह दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 65 रन स्कोर भी किए और दोस्तों बीबीएल के लिए सभी मैच में ओपन बैटिंग भी करने आए। अच्छे ऑप्शन रहेंगे, आप दोस्तों इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको कोपाका का ऑप्शन मिलेगा जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज कम जा रहा है, लेकिन आज के मैच में दोस्तों यदि आप रिस्क ले सकते हो तो आप क्या करोगे, लॉरेंस की जगह दोस्तों इन्हें आप मिनी जीएल और दोस्तों ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बंदे का दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज कम है, लेकिन ध्यान रखना एक ऑलराउंडर प्लेयर है। लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने एक ओवर बॉलिंग भी किया था और आपको एक विकेट प्रोवाइड भी किए थे और सभी मैच में दोस्तों आपको ओपन बैटिंग भी करने आ जाते हैं। बैटिंग से दोस्तों अभी तक टूर्नामेंट में सच बोलूं तो फ्लॉप रहे, लेकिन आप रिस्क ले सकते हो, किसी भी दिन दोस्तों आपको आउटस्टैंडिंग परफॉर्म करके दे सकते हैं। टोटल परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक पांच मैच खेले इस टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से 28 रन स्कोर किए और बॉलिंग से आपको दो ओवर बॉलिंग की और आपको एक विकेट प्रोवाइड की है। नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको पी कल्याण का ऑप्शन मिलेगा। बहुत ही दोस्तों नीचे बैटिंग करने आते हैं, आप ड्रॉप करके चल सकते हो, ट्राई करना वो भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ जीएल में करना। इस टूर्नामेंट में देखिए ना तो अभी तक इन्होंने छह मैच खेला है जिसमें इन्होंने मात्र बत्तीस रन स्कोर किए और वो भी दोस्तों ग्रैंड लीग में आप ऐसे कॉम्बिनेशन में ट्राई करना जिसमें दोस्तों आप बीबीएल के टॉप ऑर्डर बैट्समैन को ड्रॉप कर रहे हो, क्योंकि जब तक दोस्तों टॉप ऑर्डर बैट्समैन को आप ड्रॉप करोगे नहीं तो दोस्तों इन्हें बॉल मिलने का तो चांस रहेगा नहीं, और यदि दोस्तों इन्हें बॉल ज़्यादा मिलेगा नहीं तो ये स्कोर नहीं करेंगे, और यदि दोस्तों ये स्कोर नहीं करते तो फिर आपको कैसे फैंटेसी पॉइंट देंगे।
तो यही दोस्तों रीजन है कि मैं राइट now इन्हें स्मॉल लीग से आउट कर रहा हूँ, क्योंकि बीबीएल के टॉप ऑर्डर बैट्समैन मैं अपने टीम में रख रहा हूँ। यदि आप ड्रॉप कर रहे हो टॉप ऑर्डर बैट्समैन को तो फिर आप दोस्तों इन्हें ट्राई कर सकते हो। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा तो आपको जो स्टार्टिंग में दो नाम दिख रहा होगा, पुष्पा रंजन और दोस्तों एन नेगी। ये दोनों प्लेयर दोस्तों आज के मैच में आप बीस कॉम्बिनेशन बनाओ या दोस्तों एक कॉम्बिनेशन बनाओ, सभी कॉम्बिनेशन में ये दोनों होना चाहिए, क्योंकि दोनों ने यार सुपर परफॉर्मेंस किया है। सबसे पहले बात करें पुष्पा रंजन के बारे में, तो इन्होंने दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक आठ मैच खेला है, जिसमें आपको बैटिंग से दो सौ दो रन स्कोर कर चुके हैं और वहीं दोस्तों आठ मैच में आपको बॉलिंग से भी पांच विकेट प्रोवाइड किए और सोलह ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। That means सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग से स्कोर भी कर रहे हैं, विकेट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। ऐसे प्लेयर को ड्रॉप नहीं करने का और आप दोस्तों कैप्टन भी कर सकते हो। नीचे आइएगा तो दोस्तों आपको एन नेगी का ऑप्शन मिलेगा। एन नेगी दोस्तों बीबीएल के सबसे बेस्ट प्लेयर है और परफॉर्मेंस भी दोस्तों इन्होंने सबसे बेस्ट ही किया है। अभी तक इस टूर्नामेंट में देखिए तो छह मैच खेले, जिसमें आपको बैटिंग से 149 रन स्कोर किए और छह मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से भी अभी तक देखो तो छह विकेट प्रोवाइड भी किए और बारह ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग भी की है। मेनली एन नेगी दोस्तों आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं, ओवर नंबर वन और दोस्तों ओवर नंबर तीन। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको ए शर्मा का ऑप्शन मिलेगा। आप दोस्तों ट्राई कर सकते हो और स्पेशली तब कीजिएगा जब दोस्तों बीबीएल की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे। परफॉर्मेंस देखें तो छह मैच के लिए जिसमें आपको बैटिंग से एक सौ पंद्रह रन स्कोर किए और छह मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से तीन विकेट प्रोवाइड किए और पांच ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एलोसियस का ऑप्शन मिलेगा। लास्ट मैच दोस्तों खेल नहीं रहे थे बट खेलते तो दोस्तों आप ड्रॉप बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक ना। परफॉर्मेंस देखे कैसा रहा है तो इस टूर्नामेंट में अभी तक चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से पचास रन स्कोर किए और चार मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से भी चार विकेट प्रोवाइड किए और आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। That means सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग करके देने वाला है यदि खेल जाए तो। तो इस चीज़ पे आपको फोकस रखना है। नीचे आएगा दोस्तों एस थॉमस, लास्ट दो मैच खेल नहीं रहे चोट की वजह से। I hope दोस्तों आज का मैच खेल जाए, क्योंकि यार एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है आरएसटी के लिए, विकेट टेकर बॉलर है। आप खुद इनका परफॉर्मेंस देखो ना, चार मैच खेले अभी तक टूर्नामेंट में जिसमें आपको पांच विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और आठ ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग की है। तो ये दोनों प्लेयर पे दोस्तों आपको फोकस रखना है, ठीक ना। दोनों खेल जाए तो दोनों को हम लोग रख लेंगे स्मॉल लीग में। फिर दोस्तों आप ऑलराउंडर सेक्शन में नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर का स्टैट्स प्रोवाइड कर देता हूं, जिन्हें दोस्तों आप ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो। फर्स्ट नाम है दोस्तों जे सिटकी का। सिटकी दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से सोलह रन स्कोर किए और दो मैच में आपको तीन ओवर बॉलिंग की है। विकेट नहीं मिला है लेकिन ध्यान रखना दोस्तों इन्होंने तीन ओवर बॉलिंग किया, that means एक मैच में एक ओवर और एक मैच में दो ओवर, और बैटिंग बैकअप भी दोस्तों आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ऐसे प्लेयर को दोस्तों स्मॉल लीग में तो बिल्कुल भी ट्राई नहीं करना है, लेकिन या ग्रैंड लीग में दोस्तों आप जरूर रोटेट कर सकते हो। नीचे से दोस्तों कुछ लोग हम लोग ऐसे भी ऑप्शन जान लेते हैं जो दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक एक सिंगल मैच भी नहीं खेले बट खेलते हैं, तो दोस्तों आप उन्हें कैसे ट्राई करोगे। तो फर्स्ट नाम दोस्तों आपको आएगा एस मोहम्मद का। एस मोहम्मद दोस्तों अभी तक टी टेन में देखो तो कंप्लीट इन्होंने दस मैच खेला है जिसमें आपको पांच विकेट प्रोवाइड किए और दस मैच में सोलह ओवर बॉलिंग किए। यदि दोस्तों एस मोहम्मद खेलते हैं और आप ट्राई करना चाहते हो तो दोस्तों आप इन्हें ग्रैंड लीग और मिनी जीएल में कर सकते हो।
फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको जे मेथानी का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों खेल जाए तो हम लोग स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हैं। बंदे का दोस्तों टी टेन में बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है, बत्तीस मैच अभी तक खेले टी टेन में, जिसमें दोस्तों आपको बैटिंग से चार सौ पंद्रह रन स्कोर कर चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों जे मेथानी पे, ठीक ना। और यदि खेलेंगे तो ऐसे मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में आएगा जे मैथ्यू का ऑप्शन मिलेगा। जे मैथ्यू दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक देखो तो कंप्लीट आठ मैच खेले, जिसमें आपको सात विकेट प्रोवाइड भी किए और आठ मैच में सोलह ओवर बॉलिंग भी की है। That means सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग करेंगे, एक ओवर दोस्तों पावर प्ले में और एक ओवर दोस्तों डेथ में करने आते हैं और विकेट भी ले रहे हैं, तो हम लोग कैसे ड्रॉप कर देंगे। नीचे आएगा दोस्तों आपको डी नेगी का ऑप्शन मिलेगा। डी नेगी दोस्तों बीबीएल के बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है और परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है। इस टूर्नामेंट में अभी तक छह मैच खेले, जिसमें आपको दोस्तों छह विकेट प्रोवाइड भी किए और बारह ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग भी की है। तो दोस्तों आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस थॉमस का ऑप्शन मिलेगा। मे बी दोस्तों मैं इन्हें हेड टू हेड तीन मेंबर में ड्रॉप कर रहा हूं, लेकिन आप दोस्तों चार member mini GL grand league में ट्राई कर सकते हो। परफॉर्मेंस कैसा रहा है इनका, तो चार मैच खेले जिसमें आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए और चार मैच में दोस्तों जो मेरे को माइनस पॉइंट लगा हुआ है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ चार ओवर बॉलिंग की है। तो that's why दोस्तों मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप सभी कॉम्बिनेशन में इन्हें फिक्स कर लेना, आप दोस्तों इन्हें रोटेट कर सकते हो, ठीक ना। और स्पेशली तब रोटेट करना जब दोस्तों आरएसटी की टीम नीचे से जेरोम को नहीं खिलाती है। यदि दोस्तों जेरोम खेलता है तो फिर दोस्तों मैं तो एस थॉमस के बारे में सोचूंगा ही नहीं। यदि जेरोम ना खेले तो फिर दोस्तों आप एस थॉमस को ट्राई कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको ए सिंह का ऑप्शन मिलेगा। ए सिंह दोस्तों लास्ट दो मैच से खेल नहीं रहे, बट उससे पहले कैसा इनका परफॉर्मेंस रहा है, तो चार मैच खेले जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए और चार ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आएगा दोस्तों आरएसटी के सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर है जेरोम, जो दोस्तों लास्ट मैच खेल नहीं रहे थे। That's why दोस्तों देखो तो ऊपर जो मैंने आपको ऑप्शन बताया था एस थॉमस को, एस थॉमस को दोस्तों बॉलिंग करने का चांस मिला था, क्योंकि स्टार्टिंग के दो मैचों में दोस्तों एस थॉमस ने बॉलिंग नहीं किया था। तो ये चीज़ का दोस्तों आपको फोकस रखना है ये दोनों प्लेयर पे, ठीक ना। जेरोम का परफॉर्मेंस कैसा रहा है, तो अभी तक इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों छह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और चार मैच में आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। दोस्तों आप नीचे आइएगा तो नीचे दोस्तों आपको सी पॉल का ऑप्शन मिलेगा। सी पॉल दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक दो मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किया और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे दोस्तों आइएगा तो आपको एस डोवाल का ऑप्शन मिलेगा, जिन्हें दोस्तों आप ड्रॉप करके चल सकते हो। परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब रहा है, अभी तक चार मैच खेले जिसमें दोस्तों इन्हें विकेट भी नहीं मिला है और चार मैच में आपको छह ओवर ही बॉलिंग की है। मैं दोस्तों यहाँ पे आपको एक रिकमेंड करूंगा, यदि आप एस डोवाल को ट्राई करना चाहते हो ना और बीबीएल की टीम दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करती है तो दोस्तों आप एक लाख से जो ऊपर वाला कॉन्टेस्ट होता है ग्रैंड लीग का, आप उसमें इस बंदे को रिस्क ले सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको अब्राहम का ऑप्शन मिलेगा। अब्राहम दोस्तों इस टूर्नामेंट में स्टार्टिंग का दो मैच खेले थे, उसके बाद दोस्तों चोट की वजह से इन्हें टीम नहीं खिला रही है और उस दो मैच में दोस्तों विकेट नहीं मिला था, लेकिन प्लस पॉइंट देखोगे तो चार ओवर दोस्तों इन्होंने कंप्लीट बॉलिंग किया था, ठीक ना। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन भी सी ऑप्शन, तो दोस्तों मेरे जो कैप्टन रहेंगे पुष्पा रंजन रहेंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं एन नेगी के साथ जा रहा हूं। यदि दोस्तों आप चेंज करना चाहते हो तो दोस्तों यदि एलोसियस खेले इस मैच में तो दोस्तों आप इन्हें भी वाइस कैप्टन कर सकते हो, अच्छे पिक रहेंगे।
और बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों यार एक दो कॉम्बिनेशन में आप जे मैथ्यू पे भी रिस्क ले लेना, और स्पेशली तब लीजिएगा जब दोस्तों आरएसटी की टीम दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करती है, ठीक ना। सेकेंड बॉलिंग करे तो फिर आप रख सकते हो सिर्फ और सिर्फ टीम में। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है दोस्तों इस मैच से रिलेटेड। आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखो। टॉस के बाद दोस्तों बाई चांस इस टीम में से कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो दोस्तों मैं आपको फिर से फाइनल कॉम्बिनेशन अपडेट करके अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। क्योंकि दोस्तों हम लोग का जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का आज का दोस्तों मैच नंबर थ्री और दोस्तों मैच नंबर फोर का रहने वाला है, तो बिल्कुल भी दोस्तों मिस नहीं कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.